लास्ट सेशन में हमने जो देखा था वो देखा था indexing technique and slicing technique. तो इनके ऊपर मैंने डिस्कस किया था और एग्जांपल्स भी मैंने आपके साथ शेयर किए थे उसके। आज जो मैं कंसेप्ट स्टार्ट करने वाला हूँ Python का, एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत आ, ऐसा कॉन्सेप्ट है कि जो बहुत हेल्पफुल है। तो the concept name is type casting. तो टाइप कास्टिंग मीन्स को समझने के पहले मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल रखता हूँ। तो सबसे पहले समझते हैं कास्टिंग क्या होता है। तो आपको मैं बताना चाहता हूँ कास्टिंग मीन्स क्या होता है। जो मेटल रहता है ना, मेटल, सोना चांदी जो भी मेटल्स है, उन मेटल को मेल्ट किया जाता और मेल्ट करने के बाद मुझे सपोज एक स्ट्रक्चर चाहिए, तो उस स्ट्रक्चर के अंदर मैं उस मेटल को पोर करता हूँ, मेल्टेड मेटल को, और मुझे एक फाइनली स्ट्रक्चर मिलता है, है ना। तो उसी स्ट्रक्चर को हम मीन्स कोई भी फ्लावर का स्ट्रक्चर रह सकता है या गॉड का स्ट्रक्चर या गॉडेस का स्ट्रक्चर रह सकता है। तो फाइनली अल्टीमेटली मुझे क्या मिला, मेटल कौन से फॉर्म में था, मेटल था मेल्टेड फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में मेटल था, और मुझे फाइनल कौन सा फॉर्म मिला, एक स्ट्रक्चर मिला मुझे फाइनल, एक फ्लावर का स्ट्रक्चर या गॉड का स्ट्रक्चर या गॉडेस का स्ट्रक्चर मिला। तो इस प्रोसेस को मैं बोलता हूँ कास्टिंग। इसी प्रोसेस को मैं कास्टिंग बोलता हूँ। मैंने मेटल को कास्ट किया एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में, तो इसको कास्टिंग बोला जाता है। तो ये टर्मिनोलॉजी है। तो ये टर्मिनोलॉजी मैं Python के अंदर कैसे इस्तेमाल करने वाला हूँ, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जो फंडामेंटल डेटा टाइप्स होते हैं Python के अंदर, जो भी फंडामेंटल डेटा टाइप होते हैं वो जो है वो है इंटीजर, उसके बाद float, complex, boolean and string. ये फंडामेंटल डेटा टाइप्स है Python के अंदर। और इन ये टोटल कितने हैं, तो total five fundamental data types Python के अंदर है। अब ये जो कॉन्सेप्ट है टाइप कास्टिंग, एक इसमें क्या करते हैं हम, तो मेरा टारगेट है, सबसे पहले मैं इंटीजर डेटा टाइप को कंसिडर करता हूँ। मेरा टारगेट क्या है, ये जो इंटीजर डेटा टाइप है ना, कोई भी अगर वैल्यू रहे उस वैल्यू को मुझे इंटीजर डेटा टाइप में कन्वर्ट करना है। कोई भी वैल्यू रहे इस वैल्यू को मुझे इंटीजर डेटा डेटा टाइप में कन्वर्ट करना है, तो इसी चीज़ को मैं बोलूँगा कास्टिंग। तो एनी हाउ मुझे उसका टाइप जो चाहिए वो इंटीजर ही चाहिए, ऐसा मेरा रिक्वायरमेंट है। अगर मैंने कुछ वैल्यू प्रोवाइड की और my requirement is I want integer data data type anyhow, तो इसी प्रोसेस को बोला जाता है टाइप कास्टिंग। डेटा टाइप कोई भी रहे, बट आपको क्या चाहिए, आपको इंटीजर में चाहिए, तो ये होगा type casting for the integer data type. वैसे ही फ्लोट है, for example my requirement is, अगर मैंने कोई भी एक वैल्यू इसके अंदर दिया और मुझे अल्टीमेटली रिजल्ट फ्लोट के फॉर्मेट में चाहिए। आपको पता है इंटीजर क्या होता है, integer means one complete value, float means क्या होता है, फ्रैक्शन वैल्यू, ठीक है। पेट्रोल की प्राइसेस, डीजल की प्राइसेस आपको पता है, इसको फ्लोट बोला जाता है। मेरा रिक्वायरमेंट क्या है, रिक्वायरमेंट मेरा ये है, अगर मुझे वैल्यू को फ्लोट के फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है तो मुझे टाइप कास्टिंग यूज करना पड़ेगा फ्लोट का। वैसे ही अगर मेरी रिक्वायरमेंट है मुझे कोई भी नंबर या कोई भी चीज़ मुझे कॉम्प्लेक्स के अंदर कन्वर्ट करना है तो इसको बोला जाता है कॉम्प्लेक्स का टाइप कास्टिंग। तो इससे कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। बुलियन पता है आपको, ट्रू एंड फॉल्स वैल्यू, इसको बोला जाता है बुलियन वैल्यू। सपोज मेरा रिक्वायरमेंट है मुझे बुलियन में कन्वर्ट करना है किसी वैल्यू को, तो इसको बोला जाता है बुलियन टाइप का टाइप कास्टिंग। वैसे ही स्ट्रिंग होता है, स्ट्रिंग मीन्स ये जो डबल कॉट है सिंगल कॉट होता है, इसके अंदर सपोज मैं कुछ भी लिखा उसको स्ट्रिंग बोलता हूँ मैं। मेरा रिक्वायरमेंट है अगर मैं कुछ रहा मेरे पास कुछ वैल्यू है उसको मुझे स्ट्रिंग बनाना है तो उसको बोलूंगा मैं स्ट्रिंग टाइप कास्टिंग। तो हम शुरुआत करते हैं इंटीजर से। अब मेरा रिक्वायरमेंट क्या है, मेरा रिक्वायरमेंट है मुझे इंटीजर में कन्वर्ट करना है, मुझे इंटीजर में कन्वर्ट करना है किसी भी चीज़ को, मीन्स किसी भी वैल्यू को। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगा इंटीजर टाइप कास्टिंग। तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ फंक्शन कौन सा यूज होने वाला है इस टाइप के टाइप कास्टिंग के लिए। तो फंक्शन यूज होने वाला I N T, I N T function use करूंगा मैं। और ये I N T function क्या करेगा, आपका वैल्यू जो भी आप वैल्यू इसको प्रोवाइड करोगे फ्रेंड्स, इसके अंदर इसको आप वैल्यू प्रोवाइड करोगे, कुछ वैल्यू दोगे आप, इस वैल्यू को ये I N T क्या करेगा, इंटीजर के फॉर्मेट में कन्वर्ट करके देगा। कन्वर्जन किस में होगा, इंटीजर। आपको जो फाइनल रिजल्ट मिलेगा वो रिजल्ट क्या रहेगा आपका, फाइनल रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट आपका इंटीजर रहने वाला है। तो इसी को ही बोला जाता है इंटीजर टाइप कास्टिंग। तो इसके लिए फंक्शन कौन सा यूज होने वाला है, इंटीजर फंक्शन यूज होने वाला है। तो हम समझते हैं इसको कुछ एग्जाम्पल के साथ। सपोज मैंने इंटीजर के अंदर फ्रेंड्स, सपोज मैंने इंटीजर ये जो फंक्शन है इसके अंदर अगर मैंने फ्लोट वैल्यू प्रोवाइड की, फ्लोट वैल्यू मैंने इसके अंदर प्रोवाइड की, फ्लोट वैल्यू आपको भली बात ही पता है, पेट्रोल की प्राइजेस, डीजल की प्राइजेस। आप अभी suppose one nought one one zero point eleven ये जो वैल्यू है ये इंटीजर वैल्यू है, फ्लोट वैल्यू है, ये फ्लोट वैल्यू मैंने प्रोवाइड की, मुझे फाइनल आंसर क्या मिलना चाहिए, मुझे फाइनल आंसर मिलना चाहिए इलेवन डबल वन जीरो, ये मेरा फाइनल आंसर होना चाहिए। मीन्स क्या होता है इसका मीनिंग, जो आपने नंबर इसके अंदर प्रोवाइड किया था वो फ्लोट था, बट आपको कौन से फॉर्म में मिला, आपको ये जो नंबर है वो मिला आपको इंटीजर के फॉर्मेट में। क्यों मिला, क्योंकि आपने इंटीजर ये फंक्शन यूज किया। तो इंटीजर फंक्शन क्या करेगा, कोई भी आपने फ्लोट वैल्यू दी है ना, उस फ्लोट वैल्यू को इंटीजर में कन्वर्ट करके देगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल के साथ देखते हैं हम इसको। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरा टर्म मीन्स यहाँ पे मैं कोड लिखता हूँ, रिलेटेड कोड लिखता हूँ। तो यहाँ पे कुछ I N T लिखता हूँ, ये फंक्शन है और कुछ फ्लोट वैल्यू देता है वो double one point double one zero point double one देता हूँ और इसको मुझे प्रिंट करना है। फॉर एग्जाम्पल ये जो नंबर है, ठीक है, ये नंबर मुझे प्रिंट करना है अल्टीमेटली, तो मैं प्रिंट फंक्शन का यूज़ करूँगा डायरेक्टली। प्रिंट करना है मुझे जो भी रिजल्ट है, तो रिजल्ट कितना है, वो रिजल्ट है डबल वन Point double one zero point double one ये रिजल्ट है, इसको प्रिंट करना है। तो ये अंदर की वैल्यू कौन सी है आपको देख सकते हैं आप, ये जो अंदर वैल्यू है ये कौन सी है, ये इंटी ये फ्लोट वैल्यू है, बट ये फंक्शन क्या करेंगे, इसको इंटीजर में कन्वर्ट करके देगा हमको, ठीक है। तो देखते हैं हम इसका रिजल्ट। यहाँ पे मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा, फिर P Y test dot P Y file है, test dot P Y. So जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको रिजल्ट जो मिला ना वो इंटीजर के फॉर्मेट में मिला। अगर आपको इसको चेक करना है ये रियली इंटीजर है या नहीं है, तो आप टाइप फंक्शन यूज़ करो। टाइप फंक्शन यूज़ करोगे आप तो आपको यहाँ पे आपका रिजल्ट कौन से टाइप का है ये पता चल जाएगा। तो मैंने टाइप फंक्शन लिया, टाइप फंक्शन मुझे क्या रिटर्न करेगा कि जो है किसमें कन्वर्ट हुआ, इंटीजर में कन्वर्ट हुआ। इस एग्जाम्पल को और सिंप्लीफाई करता हूँ। सपोज मैंने लिखा a is equals to double one zero point double one लिखा मैंने फॉर एग्जाम्पल, और उसके बाद मैंने लिखा प्रिंट, प्रिंट लिखा और यहाँ पे लिखा मैंने टाइप, टाइप मुझे चेक करना है, टाइप ऑफ ए लिखा मैंने, और फाइनली मैंने क्या किया, आ, इसी ए को अब मुझे कन्वर्ट करना है इंटीजर में। तो मैंने एक फंक्शन यूज किया यहाँ पे, function suppose b is equals to लिखा मैंने, I N T, I N T लिखा मैंने, और इसके अंदर ए की वैल्यू पास की। ए की वैल्यू कितनी है फ्रेंड्स, ए की वैल्यू है double one zero point double one. ये कौन सी वैल्यू है, फ्लोट वैल्यू है। तो इसका टाइप डेफिनेटली आपको यहाँ पे रिजल्ट क्या मिलने वाला है, आपको यहाँ पे रिजल्ट मिलने वाला है फ्रेंड्स फ्लोट मिलने वाला है। इसका रिजल्ट क्लास फ्लोट रहने वाला है, ठीक है। और इसको मैंने किस में कन्वर्ट किया, इंटीजर में कन्वर्ट किया। कैसे किया, इंटीजर फंक्शन यूज करके, टाइप कास्टिंग करके। तो फाइनल मुझे जो वैल्यू मिलने वाली है उस वैल्यू को मुझे चेक करना है, ठीक है। तो मैंने चेक करना है print type of b, friends print type of b, और इसके साथ मैं इस वैल्यू को भी प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं वैसे भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो फिलहाल मैंने इतना किया और यहाँ पे लिखा प्रिंट और इसके अंदर मैसेज दिया value, value of b is, value of b is, और मैंने बोला बी, ठीक है। तो मुझे प्रिंट करना है तो वैल्यू ऑफ बी is, और यहाँ पे भी मैं सेम मैसेज प्रिंट करूँगा और यहाँ पे दूसरा मैसेज प्रिंट करूँगा और यहाँ पे वैल्यू ऑफ ए लिखूंगा मैं, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी है ये यहाँ पे मेंशन करूंगा। तो अब इस कोड को मैंने सेव किया फिलहाल, अब इसको एग्जीक्यूट करके देखता हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पे समझना है लाइन बाय लाइन, ये is equals to double one zero point double one दिया, ये कौन सी वैल्यू है, ये फ्लोट वैल्यू है। डेफिनेटली इसका टाइप कौन सा आएगा, क्लास फ्लोट ही आने वाला है। प्रिंट the value of ए, तो ए की वैल्यू प्रिंट हो जाएंगी। ए की वैल्यू कितनी है, double one point double one zero point double one, ये इसकी वैल्यू है। तो ये इसका रिजल्ट आ जाएगा double one ज़ीरो पॉइंट डबल वन ये रिज़ल्ट आएगा। यहाँ पे क्या होने वाला है? B is equals to I N T A तो ये I N T function क्या करेगा? इस ए के वैल्यू को जो ए के अंदर स्टोर है, उस वैल्यू को इंटीजर में कन्वर्ट करेगा। तो इंटीजर में जब इसका कन्वर्शन होगा तो ये वैल्यू कितनी बन जाएँगी? ये वैल्यू बन जाएँगी डबल वन ज़ीरो बन जाएँगी फ्रेंड्स और उसका टाइप क्या रहने वाला है? तो डेफिनेटली इसका टाइप रहने वाला है क्लास इंटीजर क्लास इंटीजर रहने वाला है। और ये रिज़ल्ट यहाँ पे मैं मीन्स यहाँ पे मैं डिस्प्ले करूँगा तो रिज़ल्ट क्या आएगा इस पे? तो रिज़ल्ट आएगा बी का वैल्यू डबल वन ज़ीरो आएगा। चलो इस कोड को हम एग्जीक्यूट करके देखते हैं। I hope it is a very very easy code आपको समझ में आया ही होगा। तो इसको हम एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो यहाँ पे एग्जीक्यूट किया, आप देख सकते हो क्लास कौन सा है फ्लोट है। वैल्यू ऑफ़ ए कितनी है? Double one zero double one ठीक है? जब ये फ्लोट था तो इसकी वैल्यू ए वाली थी। और इसको जब मैंने टाइप कास्ट किया तो ये इंटीजर बन गया। अब इसकी वैल्यू कितनी है? इसकी वैल्यू है डबल वन ज़ीरो तो डबल वन ज़ीरो कौन सी वैल्यू है? इंटीजर वैल्यू है। ये रहा इसका प्रूफ तो कुछ इस तरह से टाइप कास्टिंग वर्क करता है। तो ये जो फ़ंक्शन है I N T function इस फ़ंक्शन के अंदर मैंने कौन सी वैल्यू प्रोवाइड की? इस फ़ंक्शन के अंदर फ़िलहाल मैंने इंटीजर फ्लोट वैल्यू प्रोवाइड की मैंने। इसके अंदर कौन सी वैल्यू प्रोवाइड की मैंने? फ्लोट वैल्यू अब मैं देखता हूँ सेकंड क्या इसमें हो सकता है, ठीक है? सपोज़ मैंने ऐसा कुछ लिखा फ्रेंड्स सपोज़ मेरा रिक्वायरमेंट है आ, इसके अंदर मैंने कुछ किया अभी फ़िलहाल I N T लिखा मैंने। यहाँ पे देखो आप गौर से यहाँ पे मैं I N T लिखता हूँ। I N T function है आपको भली बात ही पता है। I N T function ये फ़ंक्शन क्या करता है? ये इंटीजर में कन्वर्ट कर देता है। अगर मैंने इसके अंदर कुछ और वैल्यूज़ लिखी अभी मैंने फ्लोट लिखा था अभी तक अब मैं क्या करना चाहता हूँ इसके अंदर मैं कॉम्प्लेक्स वैल्यू लिखता हूँ ठीक है? मैं कॉम्प्लेक्स वैल्यू लिखता हूँ। कॉम्प्लेक्स वैल्यू सभी को पता है। Complex value means real part और इमेजिनरी पार्ट जिसके अंदर होता है उसको हम कॉम्प्लेक्स वैल्यू बोलते हैं। तो इसके अंदर मैंने सपोज़ लिखा ट्वेंटी प्लस टू जे लिखा मैंने, ट्वेंटी प्लस टू जे। तो इसको क्या बोला जाता है? इसको कॉम्प्लेक्स वैल्यू बोला जाता है। तो मुझे देखना है ये जो इसके अंदर मैंने कॉम्प्लेक्स वैल्यू प्रोवाइड की है और ये I N T type casting function है, इसको इंटीजर में कन्वर्ट करके देने वाला है। तो ये रियली वर्क करता है या नहीं करता है? आपको क्या लगता है फ्रेंड्स, ये करेगा क्या वर्क या नहीं करेगा? इसके अंदर मैंने कॉम्प्लेक्स वैल्यू दी है, ये इंटीजर में कन्वर्ट होंगी, देखते हैं हम। तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ ये कन्वर्शन पॉसिबल ही नहीं है। कैसे आप कर सकते हो कन्वर्शन? मीन्स कॉम्प्लेक्स वैल्यू को आप इंटीजर में कन्वर्ट ही नहीं कर सकते हो ना। तो this conversion is not at all possible. अगर आपने ऐसा ट्राई किया करने का तो आपको एक वैल्यू एरर मिलेंगी या टाइप एरर मिलेंगी आपको यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको टाइप एरर मिलेंगी। देखते हैं हम क्यों मिलेंगी। इसलिए मिलेंगी because ये जो वैल्यू है ये कॉम्प्लेक्स वैल्यू है और कॉम्प्लेक्स वैल्यू को आप इंटीजर में कन्वर्ट करना चाहते हो तो ये पॉसिबल है क्या? क्योंकि कॉम्प्लेक्स वैल्यू के अंदर दो पार्ट होता है, रियल पार्ट होता है, इमेजिनरी पार्ट होता है, और आप उसको इंटीजर बनाना चाहते हो तो ये पॉसिबल नहीं है। इस केस में आपको एक एरर मिलने वाली है, उस एरर का नाम है टाइप एरर। तो देखते हैं हम ये पॉसिबल है या नहीं है।
चलो इसके अंदर हम देखते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे किसी कॉम्प्लेक्स वैल्यू को लिखता हूँ, c is equals to twenty plus two j लिखता हूँ मैं, ये कॉम्प्लेक्स वैल्यू हो जाती है फ्रेंड्स। और मैं लिखता हूँ यहाँ पे प्रिंट, आ, मैं इसको कन्वर्शन करना चाहता हूँ तो प्रिंट लिखता हूँ, print I N T, I N T function के टाइप कास्ट होने वाला है। सी को टाइप कास्ट करना है because सी के अंदर ये वैल्यू प्रेजेंट है, सी वेरिएबल के अंदर ये वैल्यू प्रेजेंट है और इसको मैं टाइप कास्ट करना चाहता हूँ। अब जब मैं टाइप कास्ट करना, करने की सोचूँगा इसको तो मुझे यहाँ पे एरर मिलने वाली है फ्रेंड्स। गौर से देखो एरर कौन सी है, एरर समझो तो एरर है यहाँ पे टाइप एरर, तो can convert complex to integer, ये पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे क्लियर कट आपको बोला गया है, ये कॉम्बिनेशन पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इस ऐसा अगर आप करते हो तो आपको टाइप एरर मिल सकती है, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल रहा, तो हमको पता चल गया कि कॉम्प्लेक्स को हम, कॉम्प्लेक्स नंबर को हम इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं, but, uh, means not complex, float को हम इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं, बट कॉम्प्लेक्स को हम इंटीजर में कन्वर्ट नहीं कर सकते। अभी तक जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिए उससे आपको एक क्लियर हुआ होगा कि फ्लोट को हम इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं बट कॉम्प्लेक्स को नहीं कर सकते। अगर करने की कोशिश की तो हमको कौन सी एरर मिलने वाली है, हमको टाइप एरर मिलने वाली है इस केस में, ठीक है। तो एक कन्वर्शन पॉसिबल नहीं है, तो मैं यहाँ पे नोट डाउन कर लेता हूँ जो मेरा ऑब्जर्वेशन है ये पॉसिबल नहीं है, ऐसा मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो type error, type error in this case, in this case, ठीक है। अब नेक्स्ट कॉम्बिनेशन क्या है, आईएनटी फंक्शन है। अब आईएनटी फंक्शन का यूज क्या है, टाइप कास्टिंग करना। तो इसके अंदर फॉर एग्जांपल इसके अंदर मैंने सपोज बुलियन वैल्यू प्रोवाइड की। नेक्स्ट कौन सा है, बुलियन वैल्यू, ठीक है। तो बुलियन वैल्यू कौन सी है, दो टाइप की बुलियन वैल्यू होती है, एक, एक होती है ट्रू और दूसरी होती है फॉल्स। बुलियन वैल्यू इसके अंदर मैंने एंटर की, सपोज मैंने ट्रू लिखा है इसके अंदर, और आपको एक चीज पता है, मैंने आपको बताया था ट्रू जो वैल्यू ना, इसका इंटरनल वैल्यू कितना होता है फ्रेंड्स, जो ट्रू जो लिखता हूं मैं, ठीक है, ट्रू जो लिखता हूं उसका इंटरनल वैल्यू वन होता है, और फॉल्स जो लिखता हूं मैं इसका इंटरनल वैल्यू जीरो होता है। मैंने आपको कभी तो भी बताया होगा इस चीज के बारे में, ट्रू को इंटरनली वन बोला जाता है और फॉल्स को जीरो बोला जाता है। तो सेम चीज यहाँ पे भी करेंगे हम। मैं I N T लिखता हूँ, ट्रू लिखता हूँ, टी कैपिटल रहना चाहिए, स्मॉल नहीं रहना चाहिए, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। T is always capital, F is also always capital. और इसको मैं कन्वर्ट करना चाहता हूँ इंटीजर में, तो ये कन्वर्शन पॉसिबल है क्या, यस और नो? तो मैं आपको बताना चाहता this conversion is possible. तो जब आप इंटीजर ट्रू करोगे तो आपको जो रिजल्ट मिलने वाला है वो वन मिलने वाला है फ्रेंड्स। आपको रिजल्ट कितने मिलने वाला है, वन। अगर आप I N T false करते हो, I N T false करते हो तो इसकी इंटरनल वैल्यू कंसिडर की जाएँगी, और फॉल्स की इंटरनल वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। ट्रू की इंटरनल वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। तो जब आप ये जो यहाँ पे जो टाइप प्रोवाइड किया, इसका टाइप क्या है फ्रेंड्स, इसका टाइप बुल है, बुल मीन्स बुलियन है।
और ट्रू को अगर आपने इंटीजर में कन्वर्ट किया तो आपको वन मिलेगा, और फॉल्स को अगर आपने इंटीजर में कन्वर्ट करने की कोशिश की तो आपको ज़ीरो मिलने वाला है रिजल्ट। चलो देखते हैं इसको हम। तो यहाँ पे आता हूँ मैं और इसके अंदर इसके अंदर डायरेक्टली मैं लिख लेता हूँ फ्रेंड्स अभी I N T और लिखता हूँ ट्रू, ठीक है, ट्रू लिखा मैंने, और सेकंड लाइन में दूसरा फंक्शन फॉल्स, ठीक है, मीन्स सेकंड लाइन में दूसरा बुलियन पैरामीटर देता हूँ फॉल्स, ठीक है। ये दो पैरामीटर्स मैंने दिए, ट्रू का कन्वर्शन इंटीजर में हो जाएगा और वो रिजल्ट प्रिंट हो जाएगा यूजिंग द प्रिंट फंक्शन. तो आप देख सकते हो रिजल्ट्स क्या आते हैं इस केस में, तो वन एंड जीरो रिजल्ट आने वाला है। सबसे पहले मैं स्क्रीन को क्लियर कर लेता हूँ, आप रिजल्ट देख सकते हो, रिजल्ट क्या है, वन एंड जीरो है। तो ट्रू का कन्वर्शन वन में हुआ और जीरो मीन्स फॉल्स का कन्वर्शन जीरो में हुआ। तो ये पॉसिबल है फ्रेंड्स कॉम्बिनेशन। तो आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा कि हम जब यूज करते हैं इंटीजर टाइपकास्टिंग फंक्शन तो फ्लोट को ये कन्वर्ट कर सकता है इंटीजर में, कॉम्प्लेक्स को नहीं करेगा, टाइप एरर दे देगा, बुलियन को भी करेगा, बुलियन का आपको वन एंड जीरो रिजल्ट मिल सकता है। अब ये कॉम्बिनेशन पॉसिबल है। अब हम देखते हैं लास्ट कॉम्बिनेशन। लास्ट कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए? लास्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए स्ट्रिंग टू इंटीजर। स्ट्रिंग को मुझे इंटीजर में कन्वर्ट करना है। मुझे क्या कहना है फ्रेंड्स, स्ट्रिंग को मुझे इंटीजर में कन्वर्ट करना है। स्ट्रिंग किसको बोला जाता है? जो भी हम डबल कोट के अंदर लिखते हैं, डबल कोटेशन के अंदर जो भी हम लिखते हैं उसको स्ट्रिंग बोला जाता है। सपोज मैंने डबल कोट के अंदर मेरा नाम लिखा है या कुछ भी लिखा है यहाँ पे, ठीक है, ऐसा कुछ लिखा मैंने S U double N N Y ऐसा लगा, इसको क्या बोला जाता है फ्रेंड्स? इसको बोला जाता है स्ट्रिंग। इसको स्ट्रिंग बोला जाता है। कुछ भी लिखो आप, अगर आप नंबर लिखते हो डबल कोट के अंदर, मैंने सपोज लिखा सेवन फोर एट नंबर लिखा मैंने डबल कोट के अंदर या सिंगल कोट के अंदर सेवन फोर एट, इसको भी, इसको भी स्ट्रिंग ही कंसिडर किया जाएगा, एस टी आर ही बोला जाएगा। जो भी आप डबल कोट या सिंगल कोट के अंदर लिखते हो, इसके अंदर जो भी कुछ आप लिखते हो इसको हमेशा स्ट्रिंग बोला जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये आपको यहाँ पे समझना है। अगर मैंने कुछ ऐसा लिखा और मैंने बोला ट्रू लिखा मैंने यहाँ पे ट्रू, और मैंने आपको बोला इन दोनों में डिफरेंस क्या है, अगर मैंने आपको पूछा, बेसिक सवाल पूछा, तो आपका हमेशा आंसर होना चाहिए ये जो सर आपने ट्रू लिखा इसको बोला जाता है बुलियन, और ये जो ट्रू आपने लिखा इसको स्ट्रिंग बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि आपने डबल कोट का इस्तेमाल किया और इसके अंदर कुछ लिखा है, that's why it is a string. और आपने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे डबल कोट भी नहीं है, सिंगल कोट भी नहीं है, that's why it is a bool. अगर आपने कोई नंबर भी इसके अंदर लिखा डबल कोट के अंदर या सिंगल कोट के अंदर, सपोज मैंने वन लिखा और ये वन और इसकी ये दोनों में डिफरेंस क्या है, अगर मैंने पूछा दोनों में क्या डिफरेंस है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं इसको स्ट्रिंग बोला जाएगा, इसको इंटीजर बोला जाएगा फ्रेंड्स। ये आपको यहाँ पे समझना है, इसको स्ट्रिंग बोला जाएगा और इसको इंटीजर बोला जाएगा, ये दोनों में डिफरेंस है।
ये आपको यहाँ पे समझना है, ठीक है। तो हम इसको देखते हैं कुछ इस तरह से। अब मेरा टारगेट क्या है, मुझे करना क्या है यहाँ पे, मुझे I N T function के अंदर स्ट्रिंग वैल्यू प्रोवाइड करना है। मुझे क्या करना है, I N T जो फंक्शन है ना, I N T function, इसके अंदर मुझे स्ट्रिंग वैल्यू को प्रोवाइड करना है। I N T function है मेरे पास, इसके अंदर मैं क्या करूंगा, स्ट्रिंग वैल्यू को प्रोवाइड करूंगा। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, डबल कोट देता हूँ, ठीक है, और इसके अंदर प्रोवाइड करता हूँ 11 नंबर, ठीक है फ्रेंड्स। 11 नंबर को मैंने इसके अंदर प्रोवाइड किया, ये पहला कॉम्बिनेशन है मेरा। सेकंड कॉम्बिनेशन मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ, I N T में लिखता हूँ, डबल कोट देता हूँ या सिंगल कोट भी मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ 11.4 लिखता हूँ, ये फ्लोट है, मीन्स इंटरनली ये क्या है, ये, ये तो, ये तो एस टी आर ही है, मैंने आपको बोला है, बट इंटरनली देखोगे तो आपको ये फ्लोट दिख-, फ्लोट जैसा दिखेगा, बट ये स्ट्रिंग है फ्रेंड्स, ठीक है। और मैं कुछ करता हूँ यहाँ पे, हम्म, यहाँ पे I N T लिखता हूँ मैं और कोई हेक्साडेसिमल नंबर यहाँ पे देता हूँ। आपने पढ़ा है हेक्साडेसिमल नंबर कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ zero X F A C E लिखता हूँ मैं, ठीक है, एफ ए सी, आपको पता ही है चीज़, ठीक है। तो ऐसा कुछ मैंने किया और मैंने आपको बोला इसको मुझे कन्वर्ट करना है इंटीजर में। फिलहाल ये जो दिख रहा है आपको, ये, ये वैल्यू कौन सी है, ये जो वैल्यू है ये एस टी आर वैल्यू है। अगर आप इस एस टी आर वैल्यू को इंटीजर में कन्वर्ट करना चाहते हो, डेफिनेटली आपको इसका आंसर 11 ही मिलेगा, ठीक है, इंटीजर ही मिलेगा, ये कन्वर्शन पॉसिबल है। बट अगर आपने फ्लोट को, जो मीन स्ट्रिंग है बट उसकी इंटरनल वैल्यू फ्लोट है, ये स्ट्रिंग है, देखो आप डबल कोटेशन है, बट इंटरनल वैल्यू फ्लोट जैसे दिख रही है आपको, ये कभी भी कन्वर्ट नहीं होगा इंटीजर में। यहाँ पे आपको वैल्यू एरर मिलने वाली है हमेशा फ्रेंड्स। यहाँ पे ये डिफरेंस आपको समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपने इसको कन्वर्ट करने की कोशिश की इंटीजर में, ठीक है, तो आपको वैल्यू एरर मिलेंगी इस केस में। और वैसे ही अगर इस टाइप की चीज करने की देखी आपने zero cross F A C, आपको ये इंटरनली क्या दिख रहा है, ये आपको हेक्साडेसिमल नंबर दिख रहा है फ्रेंड्स, बट ये इस, ये जो है ना, ये किसके अंदर इनक्लोज है, ये इनक्लोज है डबल कोट के अंदर, तो ये स्ट्रिंग बन जाएगा अल्टीमेटली। तो इस केस में भी आपको वैल्यू एरर मिलने वाला है। तो मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ, जो स्ट्रिंग, अब इसमें से कंक्लूजन क्या निकलेगा, जो स्ट्रिंग, जो स्ट्रिंग के अंदर की वैल्यू इंटीजर ही है सिर्फ, जिस स्ट्रिंग के अंदर की वैल्यू इंटीजर ही है सिर्फ, स्ट्रिंग के अंदर इंटीजर है ना ये, तो वही कन्वर्ट हो चाहे हो सकेगा इंटीजर में, अदरवाइज बाकी कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है। इसका एग्जाम्पल ये रहा आपके सामने, ठीक है। यहाँ पे मैं कुछ करता हूँ फिर, और यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट आपको मैं इस एग्जाम्पल के साथ बता देता हूँ। मैं सपोज मैंने लिखा I N T type casting function है और यहाँ पे मैंने लिखा 11, इसको मुझे इंटीजर में कन्वर्ट करना है। तो अल्टीमेटली ये जो वैल्यू आप देख पा रहे हो ये कौन सी वैल्यू है, ये जो वैल्यू है ये कौन सी है, स्ट्रिंग वैल्यू है। बस इस स्ट्रिंग की वैल्यू के अंदर जो वैल्यू है ये कौन सी इंटीजर है ना, अल्टीमेटली डेफिनेटली इसका कन्वर्शन इंटीजर में होगा, मीन्स 11 आएगा इसके आंसर। ठीक है, चलो चेक करते हैं, क्रॉस चेक करते हैं इसको। तो यहाँ पे मैं क्रॉस चेक करता हूँ, देखा आप, आपको मिला 11। बट अगर मैं ऐसा करता हूँ, इसको 11 पॉइंट मैंने 55 लिखा, 11.55, अब मैं इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूँ तो ये कन्वर्शन पॉसिबल नहीं है, आपको 11 आंसर नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि ये फ्लोट वैल्यू है और जो फ्लोट वैल्यू स्ट्रिंग के अंदर होती है उसका कन्वर्शन पॉसिबल ही नहीं होता है। चलो करके देखते हैं कन्वर्शन हम, तो हमको क्या रिजल्ट मिलने वाला है देख लेते हैं हम। तो यहाँ पे आपको मिला value error, invalid literal for I N T with base 10। इसका मीनिंग क्या है? With base 10। With base 10 means आपने हमेशा इसके अंदर, आपने हमेशा इसके अंदर डेसिमल वैल्यू ही प्रोवाइड करनी है। इसका मीनिंग क्या होता है? यहाँ इसके अंदर आपने हमेशा कौन सी वैल्यू प्रोवाइड करना है? डेसिमल वैल्यू ही प्रोवाइड करना है। डेसिमल वैल्यू कौन सी होती है friends? Complete number. Complete number को हम डेसिमल वैल्यू बोलते हैं। सपोज 55 या 99, 599, इनको कंप्लीट वैल्यू बोला जाता है। तो ये डेसिमल नंबर सिस्टम हो गया ना, डेसिमल वैल्यू हो गई ना। तो हमेशा इसके अंदर डबल कॉट या सिंगल कॉट के अंदर आपने हमेशा डेसिमल वैल्यू ही देना है, अदर देन डेसिमल इनवैलिड आपको आंसर देगा। ठीक है, चलो अब इसको भी क्रॉस चेक कर लेते हैं हम। तो आपको 599 मिला यहाँ पे। क्यों मिला? क्योंकि इसके अंदर भला ही ये स्ट्रिंग है बट इसके अंदर हमेशा इंटीजर वैल्यू होनी चाहिए, तभी इसका कन्वर्शन पॉसिबल है, अदरवाइज इसका कन्वर्शन पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो इसको ही बोला जाता है type casting for the integer. तो हमने इंटीजर का टाइप कास्टिंग अभी फिलहाल देख लिया है। अब हम फ्लोट को देखते हैं, फ्लोट का टाइप कास्टिंग करते हैं। मीन्स फ्लोट को कन्वर्ट, जो भी नंबर है, कोई भी आप नंबर दोगे तो वो फ्लोट में कन्वर्ट होना चाहिए। ये मेरा नेक्स्ट टारगेट है। तो चलो उसके, उसके ऊपर फोकस करते हैं फिर। ठीक है, तो अब मेरा नेक्स्ट टारगेट क्या है फ्रेंड्स? मेरा नेक्स्ट टारगेट जो है, मैं वैल्यू कुछ प्रोवाइड करूंगा, कुछ वैल्यू प्रोवाइड करूंगा तो फ्लोट बन जानी चाहिए, है ना, फ्लोट बन जानी चाहिए। सपोज मैंने ये फ्लोट फंक्शन कौन सा यूज होने वाला है इस केस में, तो F L O A T A function use होने वाला है। इसके अंदर मैं कौन कौन सी वैल्यू प्रोवाइड करूंगा फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ। मैं इंटीजर प्रोवाइड कर सकता, इसके अंदर और कौन सा प्रोवाइड कर सकता, मैं कॉम्प्लेक्स प्रोवाइड करके देखूंगा, देखना है मुझे। उसके बाद मुझे क्या प्रोवाइड करना है, बुलियन प्रोवाइड करके देखना है।
बुलियन प्रोवाइड करके देखना है और मुझे क्या प्रोवाइड करके देखना है, स्ट्रिंग प्रोवाइड करके देखना है। ये वैल्यू मैं इस फ्लोट फंक्शन के अंदर डाल के देखूँगा और चेक करूँगा रिजल्ट फ्लोट आता है या कुछ और आता है, इसको मुझे देखना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इंटीजर से स्टार्ट करता हूँ। तो फ्लोट फंक्शन का मैं इस्तेमाल करूँगा, इसके अंदर मैं इंटीजर वैल्यू दूँगा सबसे पहले। तो इंटीजर वैल्यू, कोई भी इंटीजर वैल्यू, सपोज मैंने लिखा seven, seven is my favourite number, मैंने सेवन लिखा। अब मैं क्या करता हूँ, सेवन जो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया, ये जो है ना, ये क्या हो जाना चाहिए, इसका क्या होना जा-, हो जाना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए। इंटीजर कैसे होगा, इसका इंटीजर क्या होगा, seven point zero. Seven point zero को मैं इंटीजर, अ, सेवन पॉइंट जीरो को मैं फ्लोट बोल सकता हूँ ना। इसके अंदर मैंने इंटीजर प्रोवाइड किया seven, seven is a complete number, तो इसका क्या होना चाहिए, फ्लोट होना चाहिए। तो फ्लोट वैल्यू कौन सी होनी चाहिए, seven point zero. Seven point zero को मैं फ्लोट वैल्यू बोल सकता हूँ। चलो फिर करके देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, प्रिंट लिखता हूँ और यहाँ पे एफ एल ओ ए टी ये फंक्शन यूज करता हूँ, टाइप कास्टिंग फंक्शन। यहाँ पे सेवन लिखता हूँ और इसको मुझे प्रिंट करना है, जो आंसर आएगा इस आंसर को प्रिंट करना है और इसका टाइप भी चेक करना है, तो टाइप भी चेक कर सकता हूँ मैं, ठीक है। तो सबसे पहले प्रिंट करने के बाद रिजल्ट क्या आना चाहिए हमारा, तो रिजल्ट हमारा आना चाहिए फ्लोट वैल्यू। तो देखो यहाँ पे रिजल्ट आपको 7.0 मिला। तो 7.0 को क्या बोलेंगे आप, 7.0 को आप बोलेंगे फ्लोट वैल्यू, ठीक है। ये फ्लोट है ना, 7.0, that is a float value, fraction है ना ये। भले बात ही आपको नहीं दिख, कंप्लीट नंबर जैसे दिख रहा होगा, but it is a float value representation, ठीक है, फ्लोट रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे इंटीजर को कवर कर लिया, इंटीजर पार्ट हमारा कंप्लीट हुआ। अब मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर कॉम्प्लेक्स फंक्शन का इस्तेमाल करके देखता हूँ फ्रेंड्स। अब देखते हैं, हम चेक करके देखते हैं, अगर मैंने ये जो फंक्शन है इसके अंदर अगर मैंने इसके अंदर अगर मैंने कॉम्प्लेक्स नंबर दिया, कॉम्प्लेक्स नंबर कौन सा होता है, कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर जिसमें रियल एंड इमेजिनरी पार्ट होता है। So two plus four J लिखा मैंने, टू प्लस फोर जे, तो इसको हम कॉम्प्लेक्स नंबर बोलेंगे। इस कॉम्प्लेक्स नंबर को मुझे फ्लोट में कन्वर्ट करना है, फ्लोट मीन्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। ऐसा कभी पॉसिबल है क्या फ्रेंड्स, सोच के देखो। हम कभी फ्लोट को मीन्स ये जो बाइनरी रियल, ये कौन सा नंबर है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, इस कॉम्प्लेक्स नंबर को फ्लोट में कभी कन्वर्ट कर पाएंगे क्या? कभी नहीं कन्वर्ट कर पाएँगे, इनवैलिड होगा ना। आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हो कोई भी, कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर को आप फ्लोट में, फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो? पॉसिबल ही नहीं है, चांस ही नहीं है। That's why यहाँ पे भी आपको एरर मिलने वाली है, वैल्यू एरर। तो ये कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है। चेक करके देखते, चलो चेक करके देखते हैं यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ, नंबर कौन सा था मेरा, ये नंबर था complex number two plus four J. यहाँ पे लिखता हूँ float two plus four J, two plus four J लिखा मैंने। अब देखो आपको डेफिनेटली इसका रिजल्ट आपको वैल्यू एरर ही मिलने वाला है। तो सबसे पहले स्क्रीन को क्लियर किया और यहाँ पे देखो आप टाइप एरर का टाइप क्या है? Can't convert complex to float. तो इसका कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन क्या है? तो आप कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर को फ्लोट में कन्वर्ट नहीं कर सकते हो, ये कन्वर्शन पॉसिबल नहीं है। कॉम्प्लेक्स नंबर को आप फ्लोट में कन्वर्ट नहीं कर सकते हो। तो अभी तक हमने जो पढ़ा, ठीक है, फ्लोट के बारे में, तो हमको क्या पता चल गया कि हम इंटीजर को फ्लोट में कन्वर्ट कर सकते हैं, बट हम कॉम्प्लेक्स नंबर को फ्लोट में कन्वर्ट नहीं कर सकते। उस केस में आपको वैल्यू एरर मिलती है। V E stands for value error, ठीक है, वैल्यू एरर। अब नेक्स्ट कॉम्बिनेशन देखते हैं। कॉम्प्लेक्स का तो कंप्लीट कर दिया मैंने, अब देखते हैं बुलियन, ठीक है। बुलियन मीन्स क्या होता है? कैपिटल ट्रू, टी कैपिटल होता है, फॉल्स एफ कैपिटल होता है, ठीक है, हम उसको बुलियन बोलते हैं। अगर मैंने बुलियन को कन्वर्ट करना चाहा फ्लोट के अंदर तो वो ये पॉसिबल है या नहीं है, देखते हैं हम, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ इट इज अ पॉसिबल, ये पॉसिबल है। फ्लोट लिखता हूँ मैं और इसके अंदर लिखता हूँ मैं सबसे पहले ट्रू लिखता हूँ, ठीक है। ट्रू ये वैल्यू कौन सी है? ये बुलियन वैल्यू है। बट आपको पता है क्या फ्रेंड्स, अभी अभी मैंने डिस्कस किया था, ट्रू को इंटरनली वन से रिप्रेजेंट किया जाता और फॉल्स को इंटरनली जीरो से रिप्रेजेंट किया था, अभी अभी मैंने आपको बताया था। तो इस केस में रिजल्ट क्या मिलने वाला है आपको पता है? आपको इस केस में रिजल्ट मिलने वाला है, जैसे कि ट्रू को इंटरनली वन बोला जाता तो आपको रिजल्ट मिलेगा वन पॉइंट जीरो। फ्लोट वैसे ही अगर मैंने फॉल्स को, ठीक है, फॉल्स को कन्वर्ट करना चाहा फ्लोट को में, तो आपको रिजल्ट मिलने वाला है जीरो पॉइंट जीरो, क्योंकि फॉल्स की इंटरनल वैल्यू जीरो होती है, ट्रू की इंटरनल वैल्यू वन होती है। तो जब मैं इसको फ्लोट में कन्वर्ट करूंगा तो कन्वर्शन पॉसिबल है, पॉइंट जीरो जुड़ जाएगा इसके साथ, point zero, one point zero, zero point zero, that's it. चलो देखते हैं करके इसको हम। यहाँ पे आता हूँ मैं और यहाँ पे लिखता हूँ ट्रू, सबसे पहले लिखता हूँ ट्रू और इसको ही कॉपी करता हूँ, नेक्स्ट लाइन में लिखता हूँ फॉल्स, ठीक है, यहाँ पे फॉल्स लिखता हूँ। लिखा मैंने, कंट्रोल एस किया और एग्जीक्यूट करके देखता हूँ कोड को, ठीक है। एग्जीक्यूट करके देखा, देखो आपको यहाँ पे आंसर मिला 1.0, 0.0। तो बेझिझक मैं कह सकता कि आप बुलियन को फ्लोट में कन्वर्ट कर सकते हो। क्यों कर सकते हो? क्योंकि आपको पता चल गया ट्रू का इंटरनल मीनिंग होता है वन, फॉल्स का इंटरनल मीनिंग होता है zero, that's why 1.0, 0.0, ये पॉसिबल है, ठीक है। तो यहां तक हमको ये समझ में आया कि ये कॉम्बिनेशन पॉसिबल है, हम बुलियन को कन्वर्ट कर सकते हैं, कॉम्प्लेक्स को नहीं कर सकते कन्वर्ट, ठीक है। तो मैंने इसमें क्रॉस दिया है। फ्लोट में हम इंटीजर को कन्वर्ट कर सकते हैं, बुलियन को कर सकते हैं। अब स्ट्रिंग की बारी है फ्रेंड्स, स्ट्रिंग की बारी।
हम स्ट्रिंग को कर सकते हैं क्या कन्वर्ट, देखते हैं करते, ठीक है। स्ट्रिंग को हम कन्वर्ट करके देख सकते हैं कि या नहीं देख सकते, मुझे अभी देखना है। तो मैं क्या करूंगा इस कॉम्बिनेशन में, इस कॉम्बिनेशन में मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा। यहाँ पे फ्लोट ये फंक्शन है, इस फंक्शन का इस्तेमाल करूंगा। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये जो मैंने यहाँ पे डबल कॉट लिखा, इसके अंदर मैं कोई भी वैल्यू अगर प्रोवाइड करता हूँ तो इस कंप्लीट वैल्यू को बोला जाता है स्ट्रिंग। आपको मैंने अभी भी बोला है, ठीक है। इसके अंदर आप कुछ भी लिखते हो डबल कॉट के अंदर, सपोज मैंने लिखा 44.77, कुछ भी लिखा, तो इसको कंसिडर किया जाएगा हमेशा स्ट्रिंग। डबल कॉट या सिंगल कॉट के अंदर आपने कुछ, आपका नाम भी लिखा, फॉर एग्जांपल आपका नाम है, ठीक है, ये आपका नाम है, ये आपने डबल कॉट के अंदर लिखा, तो हमेशा इसको स्ट्रिंग ही बोला जाएगा, सिंगल कॉट या डबल कॉट कुछ भी। अब फ्लोट ये फंक्शन है, मुझे कन्वर्ट क्या करना है, ये जो स्ट्रिंग है इसको मुझे फ्लोट में कन्वर्ट करना है, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। रियली ये कॉम्बिनेशन पॉसिबल है या नहीं है, ये मुझे देखना है फ्रेंड्स। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे कुछ वैल्यू प्रोवाइड करूंगा। यहाँ पे मैं कुछ वैल्यू सपोज मैं प्रोवाइड करना चाहता बारह, ठीक है, ट्वेल्व, ट्वेल्व प्रोवाइड किया मैंने। तो आप देखो इसको इंटरनली आपको क्या दिखाई देगा, ये आपको लगेगा सर आपने तो इंटीजर लिखा। नहीं फ्रेंड्स, ये इंटीजर नहीं है, क्योंकि अगर ये डबल कोट के अंदर है तो इंटीजर नहीं है। ये जो वैल्यू है ना, ये वैल्यू है S T R, string value है। बट ये इसको अगर मैंने इंटरनली थोड़ा ऑब्जर्व किया तो मुझे ये जस्ट इंटीजर जैसा दिखाई देता है, इंटीजर जैसा दिखाई देता है, बट ये इंटीजर नहीं है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे मुझे कहना है। तो ये कन्वर्शन पॉसिबल है क्या? अब दूसरा भी यहाँ पे वैल्यू लिखता हूँ मैं, ठीक है, फ्लोट लिखता हूँ मैं, और यहाँ पे लिखता हूँ ट्वेल्व पॉइंट ट्वेल्व लिखता हूँ, डबल कोट देता हूँ, इसको भी मुझे कन्वर्ट करके देखना है, ठीक है, ये भी मैं करके देखता हूँ। तो ये पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल है, देखो इसको भी देखना है मुझे। यहाँ पे एक वैल्यू और लेता हूँ और इसके अंदर जो आपका नाम था, ठीक है, ये नाम मैंने लिख लिया और देखता हूँ ये पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, लॉजिकली सोचो आप, ये जो ट्वेल्व नंबर है, ये ट्वेल्व नंबर नहीं, it is a string है ये, है ना, स्ट्रिंग है ये। इस स्ट्रिंग का इंटरनल वैल्यू कितना है फ्रेंड्स, इस ये वैल्यू जो है ना, ये इंटीजर जैसा आपको दिखता है, बट ये इंटीजर नहीं है, तो इसका कन्वर्शन पॉसिबल है, इसका कन्वर्शन पॉसिबल, लॉजिकली सोचो आप, तो ट्वेल्व पॉइंट जीरो आपको आंसर मिलेगा। अब यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट ट्वेल्व लिखा है मैंने और यहाँ पे डबल कॉट है, है ना, डबल कॉट है, तो इसका अल्टीमेटली मीनिंग क्या है फ्रेंड्स, ये तो क्या है, स्ट्रिंग ही है ना फ्रेंड्स, स्ट्रिंग ही है ना ये, बट थोड़ा ऑब्जर्वेशन करो, आपको ये कैसे दिखाई दे रहा, फ्लोट जैसे दिखाई दे रहा फ्रेंड, फ्लोट जैसे दिखाई दे रहा, तो डेफिनेटली इसका भी कन्वर्शन पॉसिबल है, ट्वेल्व पॉइंट ट्वेल्व, ठीक है, twelve point twelve conversion is possible. अब यह इसको देखो फ्रेंड्स, ये राम, ये वर्ड है, है ना, ये नेम है, इस नेम को हम फ्लोट में, वैल्यू में, फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं क्या फ्रेंड्स? बिल्कुल नहीं कर सकते। आपके नाम को अगर मैंने बोला नंबर में कन्वर्ट करना है, अगर आपको ऐसा बोला, is it possible? Not at all.
How I can convert name into the fraction number? Not possible ना। That's why इस केस में मुझे वैल्यू एरर मिलने वाली है। बट यहाँ पे क्यों नहीं मिली वैल्यू एरर? ये तो, तो ये, ये भी तो स्ट्रिंग है, यहाँ पे भी तो मुझे वैल्यू एरर मिलनी चाहिए थी, बट ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि लॉजिकली सोचो ना यार, 12 है, it is a number, just like आपको नंबर जैसा दिख रहा, बट बेचारा क्या है, डबल कॉट के अंदर कैद है, इसलिए उसको मैंने स्ट्रिंग बोल दिया। बट इसको अगर कन्वर्शन करके देखा तो डेफिनेटली होगा ना, क्योंकि इंटरनल वैल्यू देखो ना, थोड़ा सा इंटरनल वैल्यू इंटीजर जैसी दिख रही ना आपको, तो that's why Python उतना समझदार है, वो समझ लेता है आपने आपको इंटीजर में से इस स्ट्रिंग को इंटीजर फ्लोट में कन्वर्ट करना है, Python उतना समझदार है तो उसको ये फ्लोट में कन्वर्ट कर डालता है। तो कंडीशन क्या होनी चाहिए, तो फाइनल कंक्लूजन क्या है, इसमें से कंक्लूजन क्या निकला? कंक्लूजन ये निकला, स्ट्रिंग के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, अगर आप इसके अंदर कोई इंटीजर या कोई फ्लोट वैल्यू डबल कॉट या सिंगल कॉट में प्रोवाइड करते हो तो उसका कन्वर्शन पॉसिबल है। बट अगर आप कोई नाम लिखते हो या कुछ और लिखते हो तो उसका कन्वर्शन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये मुझे फाइनल कंक्लूजन देना है। लॉजिकली सोचो आप, राम ए वर्ड है क्या पॉसिबल करना? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि it is a word not at all possible, ठीक है। तो देखते हैं हम इसको करके, ठीक है, जो मैंने डिस्कस किया उसको वैलिडेट करके देखते हैं। यहाँ पे मैं प्रिंट लिखता हूँ और इसके अंदर लिखता हूँ फ्लोट, और यहाँ पे देता हूँ कोई नंबर, जो भी अभी नंबर हमने लिखा था यहाँ पे स्ट्रिंग के फॉर्मेट में twelve, twelve point twelve, double quote में 12, ठीक है, और यहाँ पे भी प्रिंट, और यहाँ पे भी फ्लोट, और यहाँ पे डबल क्वोट में 12.12 लिखता हूँ मैं, ठीक है। लॉजिकली सोचो अब, आपको समझ में आ ही जाएगा वैसे भी। प्रिंट, और यहाँ पे लिखा मैंने वर्ड कोई F L O A T, float function, इसको आर ए एम, ठीक है, ये नेम है। देखो आप इसका, इस रिजल्ट को देखो आप, इसमें क्या मिलने वाला आपको रिजल्ट, तो आप देख सकते हो 12.0 पॉसिबल है, ये भी 12.12 यहाँ पे भी रिजल्ट आया, बट आपको यहाँ पे क्या मिला, वैल्यू एरर मिला। क्यों मिला? Could not convert string to float, R A M, आपकी स्ट्रिंग कौन सी थी, आर ए एम स्ट्रिंग थी, ये पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं? It is a, it is a word, it is not a number. आपको भली, भले ही ये स्ट्रिंग है, भले ही ये स्ट्रिंग है, but it is not possible, क्योंकि लॉजिकली सोचो ये वर्ड है, बट ये स्ट्रिंग के अंदर जो है, स्ट्रिंग के अंदर जो है ये कुछ नंबर जैसे दिख रहा है, that is why it is possible. तो कंक्लूजन ये है, स्ट्रिंग के अंदर अगर नंबर प्रेजेंट है तभी फ्लोट में कन्वर्ट होगा, अदरवाइज कन्वर्शन पॉसिबल नहीं है, वैल्यू एरर मिलेगी। कोई वर्ड है तो इस केस में आपको डेफिनेटली 100% वैल्यू एरर मिलने वाली है फ्रेंड्स। तो ये दो टाइप कास्टिंग के पार्ट मैंने आज के सेशन में डिस्कस किया। अब हमारा बचा है कॉम्प्लेक्स, और उसके साथ हमारा बचा है बुलियन, और स्ट्रिंग बचा है, string, string three total three type casting technique बचे हैं, ठीक है। तो उसको हम मीन्स डिस्कस करेंगे नेक्स्ट सेशन में। तो आज के लिए इतना सफिशिएंट है, इसको समझ लो आप, ठीक है। नेक्स्ट सेशन में हम मिलते हैं।